आप सभी साथियों का इस वीडियो में एक बार पुनः स्वागत है। दोस्तों, आप जानते हैं कि उनहत्तर हजार सहायक भर्ती को लेकर आरक्षण का जो मुद्दा था उसमें विसंगति को लेकर काफी प्रदर्शन अभ्यर्थियों ने किया था और इसी बीच एक बड़ी खबर आ रही है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी जी ने अपने एक पोस्ट में लिखा है, उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती में आरक्षण की प्रक्रिया में विसंगति से प्रभावित आरक्षित वर्ग के लगभग छह हजार अभ्यर्थियों की भर्ती की जाएगी तथा इसके अतिरिक्त सत्रह हजार रिक्त पदों पर भी भर्ती करने की बात इन्होंने कही है। इस संदर्भ में एक लेटर भी जारी हुआ है, आइए उस लेटर को भी हम आपको दिखा देते हैं। दोस्तों, यहाँ अपनी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, इसके पूर्व में जो लेटर जारी किया गया था उसी का ये संशोधित लेटर है और उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती में आरक्षण की प्रक्रिया में विसंगति से प्रभावित आरक्षित वर्ग के लगभग छह हजार अभ्यर्थियों की होगी भर्ती। इसके अतिरिक्त सत्रह हजार रिक्त पदों पर की जाएगी नई भर्ती। डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी, दिनांक की अगर बात करें तो आज ही का डेट है दोस्तों, चौबीस बारह दो हज़ार इक्कीस। आइए देखते हैं इसमें क्या कुछ दिया गया है। उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी ने आज बापू भवन स्थित अपने कार्यालय कक्ष में यह जानकारी देते हुए बताया है कि उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया आरक्षण की विसंगति को दूर करने हेतु आरक्षित वर्ग के प्रभावित लगभग छह हजार अभ्यर्थियों की भर्ती की जाएगी, जिसकी प्रक्रिया आज से ही प्रारंभ कर दी गई है। डॉक्टर द्विवेदी ने बताया कि राज्य सूचना विज्ञान केंद्र को प्रोसेस फ्लो आज चौबीस बारह दो हज़ार राज्य सूचना विज्ञान केंद्र द्वारा कराई गई चयन सूची का परीक्षण दिनांक उनतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक किया जाएगा।
इक्कीस को उपलब्ध।
राज्य सूचना विज्ञान केंद्र की वेबसाइट पर सूची का प्रकाशन तीस बारह दो हज़ार इक्कीस को किया जाएगा। तत्पश्चात जनपद स्तर पर अभिलेखों का परीक्षण दिनांक तीन एक दो हज़ार बाईस से पाँच एक दो हज़ार बाईस तक किया जाएगा। दिनांक छः एक दो हज़ार बाईस को नियुक्ति पत्र निर्गत किया जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पूरा स्कीम यहाँ पे बना दिया गया है कि किस डेट में क्या-क्या चीज़ें होनी है। डॉक्टर सतीश द्विवेदी ने बताया कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय में योजित सिविल अपील संख्या उत्तर प्रदेश राज्य व अन्य बनाम अनंत कुमार यादव व अन्य में पारित आदेश दिनांक पच्चीस सात दो हज़ार सत्रह द्वारा दिए गए आदेश के अनुपालन में एक लाख सैंतीस हज़ार पदों पर दो चरणों, जिसमें अड़सठ हज़ार पाँच सौ है और फिर से उनहत्तर हज़ार है, में की गई चयन प्रक्रिया के उपरांत रिक्त लगभग सत्रह हज़ार पदों पर नई भर्ती किए जाने का भी निर्णय लिया गया है। तो दोस्तों, ये निश्चित रूप से एक अच्छी खबर है, जो ये सत्रह हज़ार नई भर्ती होगी इससे सत्रह हज़ार अभ्यर्थियों को लाभ होने वाला है। तो निश्चित रूप से आपके लिए एक बेहतरीन खबर है। आइए दोस्तों, अगले खबर को देख लेते हैं। दोस्तों, अगली खबर उत्तर प्रदेश से है और आप जानते हैं कि देश में ओमिक्रॉन के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इसे देखते हुए उत्तर प्रदेश में भी अब नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है। नाइट कर्फ्यू की जो टाइमिंग है दोस्तों, आप देख सकते हैं रात ग्यारह बजे से सुबह पाँच बजे तक की है और ये कल से यानी कि पच्चीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से प्रभावी होगा। ऐसे में शादी समारोहों में भी ये प्रतिबंधित कर दिया गया है कि दो सौ से अधिक भीड़ इकट्ठी नहीं होगी, ज़्यादा लोग नहीं रहेंगे। तो दोस्तों, ये रहा अब तक का अपडेट। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।